class 10 यार GRAMMAR में तुम्हें इसलिए दिक्कत हो रही है क्योंकि तुमने अलग से वो चैप्टर्स नहीं पढ़ रखे हैं, चाहे वो पद परिचय हो, वाक्य हो, फिर तुम्हारा अलंकार हो या फिर वाच्य हो। बट इस वीडियो में हम अलग से थ्योरी नहीं पढ़ेंगे, हम इस वीडियो में tricks का यूज करके क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे जो इस साल के सिलेबस में तुम्हारा आने वाला है। और जो पैटर्न पे क्वेश्चन आएगा वही पैटर्न करने वाले हैं विद latest tricks. तो प्लीज ये वीडियो एंड तक देखना और इसके बाद तुम्हें GRAMMAR में कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
और यार स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले एमसीक्यू से। रीड करो मेरे साथ और सब कुछ समझोगे तुम सारे चैप्टर्स। वाक्य का है पहला क्वेश्चन, हर्षिता बहुत विनम्र है और सर्वत्र सम्मान प्राप्त करती है। अब इसमें करना क्या है, रचना के आधार पर वाक्य का भेद बताना है। वाक्य के भेद रचना के आधार पर कितने होते हैं सबसे पहले ये जान लो। यार तीन भेद होते हैं, सरल, मिश्र, संयुक्त। सरल वाक्य जैसा कि सरल है तो उसमें क्या होता है, बस एक सेंटेंस, एक वाक्य होता है जो अपने आप में संपूर्ण अर्थ दे रहा होता है। यानी कि अब हम tricks समझेंगे कि कैसे पहचानते हैं, पहले थोड़ी सी बातें जान लो। यह हो गया सरल वाक्य जो अपने आप में संपूर्ण अर्थ दे। मिश्र वाक्य होता है जो दो टुकड़ों से बना हो, यानी कि दो छोटे-छोटे वाक्यों से बना हो जो संपूर्ण अर्थ अलग-अलग ना दे पा रहे हो। उसमें से एक हिस्सा जो एक टुकड़ा है वो तो संपूर्ण अर्थ अगर दे भी पा रहा हो संपूर्ण अर्थ, तो जो दूसरा वाला है उसका कोई मतलब ना निकल रहा हो पहले वाले के बिना, ऐसा मिश्र वाक्य। तीसरा संयुक्त वाक्य जहां पर वो भी दो छोटे-छोटे वाक्यों से मिलकर बना हो और दोनों अलग-अलग भी अपना अपना अर्थ दे पा रहे हो। अब ये कोई अर्थ और तो तुम समझ पाए या नहीं समझ पाए। अब ट्रिक पे आते हैं कि क्या वो ट्रिक है जिससे हम तुरंत सॉल्व कर सकते हैं। देखो सबसे पहले तुम्हें ध्यान देना है कौन से वर्ड्स यूज किए गए हैं। सरल वाक्य में कोई ऐसा स्पेशल वर्ड नहीं है, नॉर्मल एक सेंटेंस लिखा होगा। बट मिश्र वाक्य में कुछ वर्ड्स यूज किए गए होंगे, जैसे कि जैसा, तैसा, जैसे, वैसे, जब ही, तब ही, ज्यों, त्यों। तो ये जो राइमिंग वाले वर्ड हैं जिससे दो वाक्यों के टुकड़ों को कनेक्ट करके एक वाक्य बनाया जाएगा, उसे हम कहेंगे मिश्र वाक्य। वर्ड्स लिख लो, ये वर्ड्स देखकर तुम पहचान जाओगे। संयुक्त वाक्य में रहेगा इसी तरह से उन दो वाक्यों को कनेक्ट करने के लिए कंजंक्शन। कंजंक्शन पढ़ा था ना बचपन में, इंग्लिश में बचपन में कंजंक्शन पढ़ा था, एंड, बिटवीन, because. तो उसी तरह से यहां पर, यहां पर क्या रहेगा वो हिंदी में, तथा, और, लेकिन, किंतु, परंतु। बस तुम समझ गए हो ट्रिक। यहां पर ट्रिक यही है, बड़ी सिंपल सी, सरल में कोई शब्द नहीं देखना है, मिश्र में देखना है ज्यों त्यों, जैसे तैसे, ऐसे वैसे, जब तब, संयुक्त में और, लेकिन, किंतु, परंतु। तो देखते पहले इस एग्जाम्पल में क्या है, हर्षिता बहुत विनम्र है और सर्वत्र सम्मान प्राप्त करती है। और वर्ड आ गया तुरंत ही, मैंने बताया संयुक्त वाक्य, मार्क करो, आगे बढ़ जाओ।
निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य कौन सा है? इसमें से पहचानना है कि मिश्र वाक्य कौन सा है। पहला पढ़ो, मैंने एक वृद्ध की सहायता की। कोई स्पेशल वर्ड मिला? कौन सा स्पेशल वर्ड? नहीं नहीं, वो तुम्हारे तीन स्पेशल वर्ड्स नहीं, बिल्कुल नहीं। यहाँ पर स्पेशल वर्ड मैं बोल रहा हूँ, मिश्र वाक्य में कौन सा स्पेशल वर्ड बताया था? जो, तो, जैसा, तैसा, जब, तब, जो मिल रहा है ना यार दूसरे वाले सेंटेंस देखो, जो विद्यार्थी परिश्रमी होता है वह अवश्य सफल होता है, बिल्कुल मार्क करो, यही आंसर है। थर्ड थर्ड पढ़ो, प्रयस बाजार गया, वहाँ से सेब लाया। इस वाक्य का संयुक्त वाक्य में रूपांतरण क्या होगा? यानी कि ये जो वाक्य है, जो सभी वाक्य है जिस भी टाइप का, इसको संयुक्त वाक्य में रूपांतरण यानी कि बदलना है, चेंज करना है। अब चेंज हमें नहीं करना है, सबसे पहली बात तो क्यों नहीं करना है? क्योंकि ये जो चार ऑप्शंस हैं इनमें से तो एक सही है, यानी कि चेंज हुआ दिया गया है। बस इन चार ऑप्शनों में से हमें पहचानना है कि कौन सा वो सही ऑप्शन है। और पहचानने के लिए मैंने यार तुम्हें पहले बताया है वर्ड्स, सिर्फ वर्ड्स का ध्यान देना। जो तो जैसे तैसे रहेगा तो तुम्हारा मिश्र वाक्य, और वगैरह और लेकिन किंतु परंतु, ये सारे वर्ड्स रहेंगे तो संयुक्त। तो यहाँ पर देख लो संयुक्त कौन सा होगा जिसमें और होगा। पहला एग्जाम्पल दिख रहा है, प्रयास बाजार गया और वहाँ से सेब लाया, मार्क करो, यही है सही आंसर। फोर्थ, जो वीर होते हैं वे रणभूमि में अपनी वीरता का प्रदर्शन करते हैं। रेखांकित उपवाक्य का भेद क्या है? अब ये उपवाक्य वाला कॉन्सेप्ट हम आगे समझेंगे, पहले एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो वाक्य चैप्टर का। निम्नलिखित में से सरल वाक्य कौन सा है? सरल वाक्य में मैंने बताया कोई स्पेशल वर्ड नहीं मिलेगा। पहला देखो पढ़ो, प्रातःकाल हुआ और सूरज की किरणें, और आ गया स्पेशल वर्ड कौन से वाले का? संयुक्त वाक्य का। फिर दूसरा, जब प्रातःकाल हुआ, जब, जब, ये कहां पर था? मिश्र वाले में था ये वर्ड मैंने बताया था। सी पढ़ो, प्रातःकाल होते ही सूरज की किरणें चमक उठी, यहां पर कोई भी स्पेशल वर्ड नहीं है। डी में जैसे ही, मैंने बताया था जैसे ही तैसे ही, ये सारे वर्ड्स मिश्र में, तो सी को मार्क करो यार, काफी आसान सा सिंपल सा सरल वाक्य। सिक्स्थ क्वेश्चन पढ़ो, खिलौना मिलते ही बच्चा चुप हो गया। अब कौन सा ऐसा खिलौना है जो मिलते ही वो चुप हो जा रहा है, ये हमें नहीं जानना है। हमें यह बताना है कि कौन सा वाक्य है। खिलौना मिलते ही बच्चा चुप हो गया, सरल वाक्य है यार, बिल्कुल ही देख लो, यहाँ पर कोई स्पेशल वर्ड का यूज नहीं है। सरल मार्क करो, नीचे आओ, वह घर गया और उसने भोजन किया, और वर्ड आ गया, तुरंत संयुक्त वाक्य मार्क करो। I hope तुम समझ रहे हो, समझ रहे हो तो वीडियो लाइक कर देना, कमेंट में बताना ये tricks काम कर रही हैं या नहीं तुम्हारे लिए। क्वेश्चन एट, नीरज ने जो पुस्तक मांगी थी कॉमा वह उसे मिल गई। अब इसमें क्या होगा यार, दिख गया यार, मुझे साफ साफ दिख रहा है, तुम्हें क्यों नहीं दिख रहा? मैजिक वर्ड, कौन सा मैजिक वर्ड था? नीरज ने जो, अब जो तो जैसे तैसे ये सब कहां होता है? मिश्र वाक्य में। लिख लो, दिमाग में लिख लो ये बातें। नाइन्थ क्वेश्चन पे आ जाओ, मिश्र वाक्य मार्क करो। रचना के आधार पर वाक्य कितने भेद होते हैं? वही जितने वर्ड्स तुम्हारे होते हैं ना मैजिकल वर्ड्स, वही वही लफड़े वाले, वही तीन तीन, रचना के आधार पर तीन भेद।
टेंथ क्वेश्चन पे आ चुके हो तुम, अचीवमेंट है यार तुम्हारे लिए। टेंथ क्वेश्चन है, यह आश्रित उपवाक्य का भेद नहीं है। अब सबसे पहले समझ लो ये आश्रित उपवाक्य वाला कॉन्सेप्ट क्या है। आश्रित उपवाक्य क्या होता है? देखो, वाक्य मैंने बताया था ना शुरू में समझाने के लिए कि वाक्य के दो टुकड़े होते हैं, वो जुड़ के बने होते हैं, मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य। तो वो जो टुकड़े होते हैं वही होते हैं उपवाक्य, ठीक है। अब वो हो गए उपवाक्य। तो एक टुकड़ा मैंने बताया था मिश्र वाक्य में जो अपने आप में अर्थ अपना दे रहा होता है, उसका सेंस निकल रहा होता है। दूसरा वाला उस पर डिपेंडेंट होता है, जो दूसरा वाला टुकड़ा होता है। तो वही टुकड़ा जो डिपेंडेंट होता है वो आश्रित उपवाक्य होता है। और उसी आश्रित उपवाक्य के तीन पार्ट्स होते हैं, संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य और क्रिया विशेषण उपवाक्य। ये सिंपल सी चीज है, कैसे पहचानते हैं ये आगे क्वेश्चन बताऊंगा, इसकी भी ट्रिक है। और यहां पर पूछा है कौन सा नहीं है वहां भेद उपवाक्य का, तो कौन सा नहीं है बताया, कौन कौन सा, संज्ञा, विशेषण, क्रिया विशेषण, बचा सर्वनाम। सर्वनाम मार्क करो, आगे आओ। क्वेश्चन इलेवन, पैसा देखते ही गरीब की आंखों में चमक आ गई, क्या इसमें कोई स्पेशल वर्ड मिल रहा है? बिल्कुल भी नहीं मिल रहा है। तो इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर होगा सरल वाक्य। कौन सा टाइप है? सरल वाक्य है, कोई स्पेशल वर्ड हमें नहीं मिला जो मैंने बताया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, विद्यालय समय पर जाने के लिए जल्दी उठो। क्या यहां पर कोई स्पेशल वर्ड मिल रहा है? नहीं मिल रहा ना यार। स्पेशल वर्ड क्या थे? जब, तब, जैसे, तैसे, जो, वो, और क्या था? और, लेकिन, किंतु, परंतु। कुछ है यहाँ पे? नहीं है। पूरा का पूरा एक सिंपल सा सेंटेंस है, इसका मीनिंग भी निकल रहा है। सरल वाक्य करो मार्क। क्वेश्चन थर्टीन, मोहन पिताजी के पैरों में गिरा और क्षमा मांगने लगी। अब मैं यार परेशान हो गया हूं, सारे वर्ड सामने दिख रहे हैं। I hope तुम्हें भी दिख रहे होंगे। तो थर्टींथ वाले का आंसर तुम कमेंट में थर्टीन लिख के मुझे आंसर बताओगे कमेंट में। फोर्टीन्थ पे आ जाते हैं, घंटी बजते ही छात्र कक्षा से चले गए। इस वाक्य को मिश्रित वाक्य में बदलिए। मिश्रित वाक्य क्या होगा? मैंने बोला था मिश्रित वाक्य बदलिए, जहां भी बदलने वाला आ जाए, चेंज करने वाला, नहीं बदलना है यार हमें। बदला हुआ तो ऑफकोर्स ऑप्शंस में है ही, हमें बस पहचानना है कि कौन सा सही ऑप्शन है। और पहचानने के लिए वर्ड्स मैंने बता रखे हैं। पहला पढ़ो, घंटी बजी और कक्षा से निकल गए, और आ गया तो यानी कि संयुक्त वाक्य। घंटी बजने पर कक्षा से, यहां तो कोई स्पेशल वर्ड नहीं, यानी कि ये तो सरल वाक्य है। तीसरा पढ़ो, जैसे ही घंटी बजी छात्र कक्षा से चले गए। जैसे वैसे ये सारे कहां थे? सारे थे मिश्रित वाक्य में, तो सी मार्क करो। फिर आ जाओ क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ पे आ चुके हो तुम। सीता ने कहा कि वह लिखेगी। इसमें रेखांकित उपवाक्य का भेद होगा। क्या भेद होगा? देखो ये डिटेल्ड कॉन्सेप्ट मुझे तो नहीं लगता आएगा, बट अब क्वेश्चन है तो कुछ भी मिस नहीं करेंगे हम, ऐसा पीडीएफ बनाया है इसलिए तुम्हें बता देता हूं। सीता ने कहा कि वह लिखेगी। अब ये जो अंडरलाइंड है, रेखांकित है, ये एक उपवाक्य है। उपवाक्य मैंने बताया वाक्य का छोटा सा टुकड़ा। अब ये उपवाक्य का भेद क्या होगा? यार जान लो तीन भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य, क्रिया विशेषण उपवाक्य, ठीक है। और इन्हें पहचानने का तरीका यह होता है कि संज्ञा उपवाक्य अंडरलाइन तुम्हें दिया रहेगा क्वेश्चन में जैसा दिया है, उसके पहले हमेशा एक वर्ड यूज रहेगा कि।
तुरंत की देखना तो वो बान जाना कि वो संज्ञा उपवाक्य है। विशेषण उपवाक्य के पहले वर्ड यूज किया रहेगा जो, अंडरलाइन रहेगा, उपवाक्य का भेद बताना रहेगा। जो वर्ड तुम्हें पहले दिख जाए तुरंत मार्क करना विशेषण उपवाक्य। और क्रिया विशेषण उपवाक्य के पहले वर्ड यूज रहेगा जब, अंडरलाइन दिया रहेगा, जब पहले लिखा है तो मार्क कर देना क्रिया विशेषण। यहां पर क्या है, सीता ने कहा कि वह लिखेगी, कि आ रहा है यार, तो ये बिल्कुल क्या होगा, संज्ञा उपवाक्य, इसे मार्क करो। फिर आ जाओ क्वेश्चन 16, मुझसे रात भर सोया न गया, वाच्य छांटिए। देखो यार वाक्य के सारे टॉपिक्स यानी कि सारे टाइप के क्वेश्चन, वो उपवाक्य वाला और कैसे पहचानते हैं, रूपांतरण वाला, ये सब हमने डिस्कस कर लिया tricks के साथ। समझ आ गया हो तो लाइक करके बता दे, कमेंट जरूर करना इस वीडियो के बाद, बहुत मेहनत लगी है ये वीडियो बनाने में यार। आ जाते हैं क्वेश्चन 16 पे। क्वेश्चन 16 से शुरू हो रहा है वाच्य। अब वाच्य यार मैं तुम्हें पहले इसकी भी tricks बता दूंगी, कौन सा वाच्य कैसे पहचानते हैं, कौन सा भेद है। वाच्य पहली बात तो कितने भेद होते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। कर्तृवाच्य कर्तृ, कर्ता यानी कि सब्जेक्ट, जो जहां पर वाक्य की क्रिया यानी कि वाक्य में जो काम हो रहा हो उसका डायरेक्ट मेन फोकस हो कर्ता पे, सब्जेक्ट पे, वो कर्तृवाच्य। कर्मवाच्य क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट पर फोकस हो, कर्म, वहां पर कर्मवाच्य। और भाववाच्य यहां पर भाव, इमोशन, या दिल है मुश्किल वाला भाव नहीं है ये, ये भाव है क्रिया, यानी कि जहां पर क्रिया ही प्रधान हो पूरे वाक्य में, यानी कि कोई फोकस में ना हो, ना सब्जेक्ट ना ऑब्जेक्ट, फोकस में सिर्फ वो क्रिया ही हो पूरे वाक्य में, तो वो होता है भाववाच्य। ये तो मैंने बताया कॉन्सेप्ट, बट ट्रिक हमें समझनी है। तो सबसे पहले अगर तुम्हें पहचानने को दे देता है वाच्य, सबसे पहले ढूंढना क्या उस वाक्य में ना, नहीं, ऐसे निगेटिव वर्ड्स हैं, अगर हैं तो वहीं मार्क कर देना भाववाच्य, नहीं है तो नीचे आ जाओ, कौन सा बचा, कौन कौन सा बचा, नहीं है अगर तो आ जाना नीचे। फिर चेक करना दूसरा कि क्या उसमें ऑब्जेक्ट है, यानी कि कर्म है। अब ऑब्जेक्ट क्या होता है यार, जैसे कि राम पढ़ रहा है, राम पढ़ रहा है तो इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है, सिर्फ राम है सब्जेक्ट और क्रिया है। राम पुस्तक पढ़ रहा है तो पुस्तक क्या पढ़ रहा है, तो ये ऑब्जेक्ट हो गया। तो जहां पर भी ऑब्जेक्ट होगा वो कौन सा हो जाएगा, कर्मवाच्य। और कर्मवाच्य के होते हैं वर्ड स्पेशल, कौन से वर्ड, से और के द्वारा। जहां पर भी तुम्हें से और के द्वारा मिल जाए तो वो हो जाएगा कर्मवाच्य। फिर अगर ना ही ना नहीं मिले, ना और नहीं जहां मिलता है वो भाववाच्य, से और के द्वारा जहां मिलता है वो कर्मवाच्य। अगर ये दोनों ना मिलता है तो कौन सा होगा वो, कर्तृवाच्य, जहां पर कर्ता ही होगा मेन फोकस में। और समझते हैं सारे एग्जाम्पल से और कई tricks तुम्हें देखनी है आगे। सिक्सटीन क्वेश्चन, मुझसे रात भर सोया ना गया, ना आ गया तुरंत ही भाववाच्य मार्क करो। नीचे हमने भूकंप पीड़ितों की सहायता के लिए अनुरोध किया। अब इसमें यार इस क्वेश्चन में दोनों में मिसप्रिंट है, नीचे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर इसमें भी फुट ट्वेंटी पे आओ, ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर में लिखा है वाच्य के भेद हैं। वाच्य के भेद क्या हैं, कितने भेद हैं, ऑफ कोर्स तीन भेद हैं, डी। फिर कर्तृवाच्य में प्रधानता किसकी रहती है, कर्ता की, कर्तृ से कर्ता। ट्वेंटी टू, उससे चला नहीं जाता, नहीं आ गया यहां पर क्या है, ये भाववाच्य। क्वेश्चन में क्या पूछा है, इस वाक्य का कर्तृवाच्य क्या है। आ गया रूपांतरण, यानी कि चेंज करना। अब चेंज हमें नहीं करना है, इन चार में से एक ऑप्शन सही ऑफ कोर्स है, बस हमें पहचानना है कि इसमें से कौन सा होगा हमारा कर्तृवाच्य। यार ध्यान रखना, जब भी हम चेंज करते हैं, रूपांतरण करते हैं वाच्य का, तो वर्ड की जो सेंटेंस है उसका मीनिंग नहीं बदल जाता है। यानी कि अगर यहाँ पे ये दिया कि उससे चला नहीं जाता, तो अगर हम चेंज करेंगे तो सेंस तो वही निकलना चाहिए ना कि वह चल नहीं सकता, उससे चला नहीं जाता, नहीं तो आना ही चाहिए। अब ये मत कह देना कि यहाँ पर नहीं है तो ये भाववाच्य होगा, नहीं। ए ऑप्शन देखो, वो चल नहीं सकता, और सीधा सीधा सकता, सकते, सकती, यानी कि ऐसी क्रियाएं जो डायरेक्ट रिलेशन दे तुम्हारा सब्जेक्ट से, वह से, तो वो क्या होते हैं, कर्तृवाच्य, इसे मार्क करो। नीचे आओ ट्वेंटी थर्ड, सुरेश नाटक खेलता है, खेलता, ते ते, जिससे नाटक खेलता है। अब यहां पर मैंने तुम्हें समझाने के लिए क्या बताया था ट्रिक, सबसे पहले ढूंढ ना नहीं, ऐसा कोई वर्ड है नहीं है, ना या नहीं ऐसा कोई भी वर्ड हमें नहीं दिख रहा है, ठीक है। फिर सेकंड, क्या से के द्वारा ऐसे शब्दों का उपयोग है? नहीं है, सीधे सीधे लिख रखा है सुरेश नाटक खेलता है, खेलता ता यहां पर इस्तेमाल हुआ है, और सीधा रिलेशन सीधे है किससे, सुरेश से, सब्जेक्ट से, यानी कि कर्ता से, तो एक कर्तृवाच्य होगा। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, निम्नलिखित वाक्यों में से कर्तृवाच्य वाला वाक्य छांटिए। कर्तृवाच्य को पहचानना है। अरविंद द्वारा कल, द्वारा से, ये सब कहां पे आता है, कर्म में, काट दो। बच्चों द्वारा काट दो। फिर सरकार द्वारा काट दो यार, सीधे वर्ड्स tricks बता रखी। डी, नेताजी ने देश के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया, सीधे सीधे लिख रखा है, कर्ता को फोकस में रखा है, नेताजी को, यहां पर कर्तृवाच्य। फिर ट्वेंटी फिफ्थ, इस वाक्य का वाच्य लिखिए, इसमें वाच्य लिखना है कि कौन सा वाच्य है। अशोक ने विश्व को शांति का संदेश दिया, अशोक ने विश्व को शांति का संदेश दिया, यहां पर ना से है, ना के द्वारा है, ना कोई निगेटिव वर्ड है, तो बिल्कुल कर्तृवाच्य मार्क करो, अशोक के ऊपर बात की गई है फोकस में। ट्वेंटी सिक्स, गरीबों का दर्द मुझसे देखा नहीं जाता, देखा नहीं जाता, नहीं तो भाववाच्य। फिर नेक्स्ट ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन, जिसने गलत किया तो समझ जाना उसकी किस्मत जेठालाल से भी खराब है। अरे यार, कर्मवाच्य में किसकी प्रधानता होगी? कर्म की। कर्तृवाच्य में कर्ता की, कर्मवाच्य में कर्म की, भाववाच्य में ध्यान रखना, भाव की मत मार्क कर देना। भाववाच्य में अगर पूछे तो वहां पर होती है क्रिया की, क्रिया अगर क्रिया ऑप्शन में नहीं है तब भाव। सब कुछ क्लियर हो रहा है वीडियो में, I hope. Twenty eight, twenty eight question, दादाजी के द्वारा हम सबको पुस्तकें दी गई, क्या इसमें कोई वर्ड मिल रहा है जो मैंने बताया था कि इस कर, इस वाच्य में ये वर्ड, इस वाच्य में ये वर्ड बताया था ना कि से और के द्वारा आता है कर्मवाच्य में, तो कर्मवाच्य मार्क कर दो। नीचे आओ, क्वेश्चन नंबर 29, मेरा मित्र इसी समस्या पर विचार कर रहा है। अब इसको भाववाच्य में बदलना है। मेरा मित्र इसी समस्या पर विचार कर रहा है, रहा है, रहे हैं, सकता है, सकते हैं, ये सब क्या आ जाता है। और जो सीधे सब्जेक्ट की बात करें, मेरा मित्र, सीधे मित्र की बात हो रही, तो ये क्या है, ये कौन सा वाक्य है, ये है तुम्हारा कर्तृवाच्य, इसे बदलना है भाववाच्य में।
कुछ नहीं बदलना है यार, यहाँ पर ये चार ऑप्शन में से बदल के रखा गया है कोई एक सही, बस उस एक सही को पहचानना है।
मैंने बताया था कि पहचानने के लिए कुछ वर्ड्स हैं।
भाववाच्य के लिए मैंने बताया था ना और नहीं, लेकिन इसी वीडियो में अभी एक क्वेश्चन में मैंने ये कॉन्सेप्ट भी तुम्हें समझा रखा है यार कि ना और नहीं जब आएगा, जब वहाँ रूपांतरण करने को दिया रहेगा, तब उसमें यह ध्यान रखना कि क्या जो वर्ड रूपांतरण करने को दिया गया, यानी कि जो सेंटेंस बदलने को दिया गया है, उसमें ना या नहीं ऐसा कुछ निगेटिव है? नहीं है उसमें कुछ निगेटिव। देखो ना, मेरा मित्र इसी समस्या पर विचार कर रहा है, यहाँ कोई निगेटिव वर्ड नहीं है, तो अर्थ थोड़ी बदल जाएगा वाक्य का। अब जब यहाँ हाँ में बात हो रही तो ये नहीं में तो बिल्कुल भी नहीं बदलेगा। तो अब कैसे पहचाने ए बी सी डी में से कौन सा है? तो सबसे पहले आओ चलो देखते हैं पहला ऑप्शन, मेरे मित्र से इसी समस्या पर विचार किया जाता है। देखो यार, अर्थ नहीं बदलेगा, ना ही काल बदलेगा। काल कैसे बदल सकता है? यहाँ पर क्या लिख रखा है? पर विचार कर रहा है, यानी कि प्रेजेंट टेंस, और यहाँ पर विचार किया जाता है, तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। बी देखो, मेरे मित्र से इसी समस्या पर विचार किया जा रहा है, यहाँ पर काल भी सही है, अर्थ भी सही है। फिर सी, मेरा मित्र इसी समस्या पर विचार करेगा, ये तो भविष्य है, ये बिल्कुल गलत। फोर्थ, यह समस्या मेरे मित्र के द्वारा, के द्वारा जहाँ पर आ जाए वो कंफर्म हो जाना कि कर्मवाच्य है, तो बिल्कुल ऑप्शन बी तुम्हारा सही होगा। आ जाओ थर्टी क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ध्यान से देखना। निम्नलिखित में से कौन सा भाववाच्य का सही विकल्प नहीं है? जहाँ पर नहीं है रहेगा उसे ध्यान से क्वेश्चन पेपर में पढ़ना। कई लोग यार अपनी क्रश को देखने की जल्दबाजी में गलत मार्क करके आ जाते हैं, मुझसे भी हो गया था एक बार। थर्टी पे आते हैं, ए पढ़ो, मुझसे अब देखा नहीं जाता, निगेटिव है, ठीक है। बी, आइए चला जाए, ठीक है। सी, हमें धोखा दिया जा रहा है। डी, राधा से बोला नहीं जाता। तो जो निगेटिव है वो तो भाववाच्य है, ए है, डी है। बी देखो, जब निगेटिव वाली चीज से हमारा काम हो जाए उसके बाद देखना होता है भाववाच्य में कि क्या उस वाक्य का मेन चीज, मेन फोकस सिर्फ क्रिया पे है। बी वाला पढ़ो, आइए चला जाए, आइए चला जाए, मेन फोकस क्रिया पे ही तो है यार पूरा का पूरा, तो बी भी तुम्हारा होगा भाववाच्य। सी, हमें धोखा दिया जा रहा है, जा रहा है, रहे हैं, सकता है, सकते हैं, ये सब मैंने बता रखा है कि कर्तृवाच्य में आता है, ध्यान दोगे तो तुम्हें अपने आप मालूम पड़ जाएगा। थर्टी वन क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थर्टी वन, थर्टी फर्स्ट होता है, थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन, सुमन जल्दी नहीं उठती, नहीं उठती निगेटिव वर्ड है, सुमन जल्दी नहीं उठती, प्रस्तुत वाक्य को भाववाच्य में बदलिए। अब इसे भाववाच्य में बदलना है यार। अब भाववाच्य में बदलने के लिए आप सारे ऑप्शंस पढ़ते हैं, इन्हीं में से कोई एक सही ऑप्शन होगा। ए, सुमन जल्दी नहीं उठ पाती, सुमन जल्दी से नहीं उठ सकेगी, सकेगी तो फ्यूचर हो गया, तो ये बिल्कुल गलत है। सुमन जल्दी नहीं उठ पाएगी, ये भी फ्यूचर है, गलत है। सुमन से जल्दी नहीं उठा जाता, सुमन से जल्दी नहीं उठा जाता, क्या ये बिल्कुल सही लग रहा है? हाँ, से, सुमन से जल्दी नहीं उठा जाता। फिर नीचे आ जाओ, थर्टी सेकेंड क्वेश्चन, यहाँ पर क्या करना है? हम इस खुले मैदान में दौड़ सकते हैं, उपरोक्त वाक्य को भाववाच्य में बदलिए, इसे भाववाच्य में बदलना है। तो हम इस खुले मैदान में दौड़ सकते हैं, पॉजिटिव है, कोई निगेटिव नहीं है, तो यहाँ पर भी निगेटिव ऑप्शंस में नहीं आएगा। हम दौड़ सकते हैं इस खुले मैदान में, हम इस खुले मैदान में दौड़ सकते हैं, हमसे इस खुले मैदान में दौड़ा जाएगा, जाएगा फ्यूचर गलत, हमसे इस खुले मैदान में दौड़ा जा सकता है, बिल्कुल सही है यार, देख लो बिल्कुल सही। थर्टी टू का डी। थर्टी थ्री खेल रहा था। अब यार थर्टी थ्री यहां से स्टार्ट होता है क्या हमारा अगला चैप्टर, पद परिचय। यार सब कुछ मैंने tricks के साथ तुम्हें समझा दिया है। पद परिचय थोड़ा सा एक ऐसा चैप्टर है जिसे अगर तुम पढ़ लोगे ना यार तो काफी फायदा हो जाएगा, क्योंकि कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होते हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूं पद परिचय एक बार जाना और पद परिचय की ये वाली वीडियो जरूर से देखना, ये बेस्ट वीडियो मिलेगी तुम्हें पूरे यूट्यूब पे पद परिचय टॉपिक पे। तो प्लीज इस वीडियो को देखना, तभी तुम ये सारे क्वेश्चन जो देख रहे हो ना कि थर्टी थ्री से जो सारे क्वेश्चन शुरू हुए हैं, ये सारे क्वेश्चन तुम आसानी से सॉल्व कर सकते हो। जैसे आओ कुछ क्वेश्चन हम करके भी देखते हैं। वह कार मेरे पिताजी की है, वह, वह को अंडरलाइन किया, पूछा है क्या है, सबको पता है कि वह क्या है, सर्वनाम है। तो अब बी और डी ऑप्शन पहले ही कट गए, सर्वनाम है, ठीक है। वह कार मेरे पिताजी की, पिता, पुता, पिताजी की है, तो वह कार मेरे पिताजी की है। अब इसमें पहचानना है आगे की क्या क्या है। वह क्या होता है, कौन से सर्वनाम के लिए इस्तेमाल होता है, पुरुषवाचक सर्वनाम के लिए। अब यही सारी डिटेल वो पद परिचय वाली वीडियो में है यार। और वह कौन सा पुरुष है, सबको पता है कि अन्य पुरुष है। अब यार उस वीडियो में सब बता रखा है सच में कि सर्वनाम, उसके पार्ट, फिर पुरुषवाचक के जो तीन पार्ट होते हैं उसमें अन्य पुरुष भी आ जाता है। आगे पुल्लिंग एक वचन, तो यहाँ पर पुल्लिंग है एक वचन है कि स्त्रीलिंग एक वचन। स्त्रीलिंग कैसे पहचानते हैं, लिंग कैसे पहचानते हैं किसी भी वाक्य का, उसकी क्रिया को देख के। मेरे पिताजी की है, की है अगर दिया है तो स्त्रीलिंग, का है तो पुल्लिंग। वही बिल्कुल अक्षय कुमार वाला लॉजिक लगाना है कि बकरी है कि बकरा कैसे पता करेंगे, एक ईंटा मारो भाग जाता है तो वो लड़का है, पुल्लिंग है, भाग जाती है तो वो लड़की है, स्त्रीलिंग है। तो यार वो डिटेल्ड वीडियो पद परिचय वाली देखो, तभी ये सारे क्वेश्चंस तुम कर पाओगे, जो भी क्वेश्चन है तुम्हें नीचे दिख रहे हैं।
अब हम आ जाते हैं अलंकार पे। वैसे तो यार अलंकार बहुत सारे हैं, अलंकार के दो टाइप हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार, जिसके अंदर काफी सारे अलंकार आते हैं, जिनको याद करने के लिए मैं तुम्हें एक टर्म दे दे रहा हूं, अयुरुमास। या अयुरुमास, A Y R U M U S, A Y R U M A S. A से क्या है अनुप्रास, और एस से क्या है श्लेष, ठीक है। और इसके बीच में बाकी आते हैं, देखो वाई से यहां और ए से ये, इसको इस तरह से याद कर सकते हो। अनुप्रास, वाई से यमक, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण और अतिशयोक्ति। अयुरुमास टर्म से इस तरह व्हाट्सएप लैंग्वेज में मैंने लिख दिया हिंदी को, और ये हिंदी का ऊपर है। यहां पर शब्द अलंकार के तीन, अनुप्रास, यमक, श्लेष और अर्थालंकार के पांच, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, मानवीकरण। अरे हाँ यार मालूम है ये नाम सुनकर तुम्हारा दिमाग बौखला गया है, लेकिन हमें ये सब याद करने की जरूरत नहीं है। हमारे सिलेबस में इस बार सिर्फ और सिर्फ चार अलंकार आ रहे हैं। देखो कौन कौन से। पहला है ये श्लेष अलंकार आएगा, और इधर से आ रहे हैं बाकी तीन जो कि हैं उत्प्रेक्षा, मानवीकरण और अतिशयोक्ति। कौन कौन सा? उत्प्रेक्षा,
मानवीकरण और अतिशयोक्ति, ठीक है। सिर्फ ये चार आएंगे, यही चार ऑप्शंस में दिया रहेगा एमसीक्यू में, और पूछ लेगा इन चारों में से कौन सा अलंकार है। तो जरा एक बार समझ लेते हैं ट्रिक एक बार, ठीक है। एक बार मैं तुम्हें बाकी सारों को बता देता हूं। अनुप्रास में क्या होता है, अल्फाबेट रिपीट होते हैं, कोई भी अल्फाबेट रिपीट होता है, ठीक है। यमक में क्या होता है, डिफरेंट मीनिंग होती है सेम वर्ड की। एक सेम वर्ड होता है जो सेंटेंस में यहां पे मैंने लिखा है दो, यहां पे क्या लिख रखा है मैंने टू ब्रैकेट में, जो दो बार आता है और वो क्या करता है, रिपीट होता है, लेकिन उसकी मीनिंग क्या होती है, डिफरेंट होती है सेम वर्ड की। अब श्लेष समझो तो सिलेबस में आने वाला है। श्लेष क्या है, यहां पर मल्टीपल मीनिंग होती है किसी एक शब्द की, और यहां मैंने ब्रैकेट में लिखा है वन, तो यानी कि ये सिर्फ एक ही बार आता है पूरे सेंटेंस में। अभी हम देखेंगे कैसे। और यहां पे उपमा का मतलब है कंपैरिजन करना, और उस सेंटेंस में तुम्हें मिल जाएगा ये वर्ड सा। रूपक में एडजेक्टिव लगाना होता है, और वहां पर ये मिल जाएगा योजक का साइन, जिसको क्या बोलते हैं, डैश, ये वाला डैश, ये डैश साइन मिल जाएगा। और अब सुनो जो सिलेबस में आएगा, सिलेबस में क्या आएगा, श्लेष, जिसका मैंने बता दिया मल्टीपल मीनिंग होगी एक ही शब्द की, जो सेंटेंस में सिर्फ एक बार आएगा, ब्रैकेट में वन लिखा हुआ है। उत्प्रेक्षा, उत्प्रेक्षा में क्या होता है यार, ट्रिक समझ लो कि वहां सेंटेंस में तुम्हें ये सारे वर्ड्स दिखेंगे। कौन कौन से, ये सारे वर्ड्स जो लिखे हुए हैं, देखो मनु, जनु, मनहु, जनहु, ऐसे करके वर्ड लिखे होंगे। मनु, जनु, मनहु, जनहु, मनहो, जनहो, मन मन, जन जन, ऐसे ऐसे करके टर्म्स आएंगे। फिर वहीं अतिशयोक्ति में क्या होता है, अतिशयोक्ति में होता है यार फ्लेक्स करना। फ्लेक्स करना यानी कि फेंकना। जब भी हम कोई बात बहुत बढ़ा चढ़ाकर बोलते हैं, बहुत ज्यादा फेंकते हैं कि अरे मेरे पास तो इतनी ताकत है कि मैं तेरी बंदी को एक बार में सेट कर लूं,
किधर है, किधर है?
तो ये सब फेंकने वाली चीजें ना यार अतिशयोक्ति में, तो ये सारी फेंकने वाली चीजें आएंगी इसमें। अभी हम पूरी प्रैक्टिस करेंगे एग्जाम्पल से, बस मैं तुम्हें ओवरव्यू दे रहा हूं। वहीं उसके बाद मानवीकरण, जो ये भी सिलेबस में अपने, इसमें होता है मानव बना देना, और ये क्या लिखा है मैंने, जंगली से इंसान, यानी जंगली चीजों को भी इंसान बना देते हैं, ठीक है। पेड़ पौधों को इंसान के तरह जहां पर यूज करते हैं वहां होता है मानवीकरण। अब आओ चलो देखते हैं एग्जाम्पल्स कि हम प्रैक्टिस से कैसे इसको देख सकते हैं, ठीक है। चलो आओ, सबसे पहला इस तरह से आएगा कि निर्देश अनुसार क्या आएगा, निर्देश अनुसार अलंकार पर आधारित पांच बहुविकल्पी प्रश्नों में से कोई चार कीजिए। पांच में से चार करने को आएगा, हम तो पांचों करेंगे, हमें प्रैक्टिस करनी है। देखो ध्यान से, पहला वाला पढ़ो, उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा, उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा। अब इस दोहे में कौन सा अलंकार है, ठीक है, ये बताना है। ऑप्शन हमारे पास सिर्फ यही चार रहेंगे हमेशा, श्लेष, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण और अतिशयोक्ति, ठीक है। सिर्फ यही चार ऑप्शन रहेंगे क्योंकि यही चार इस बार के सिलेबस में है। श्लेष मैंने बताया था क्या होता है, जहां पर कोई एक वर्ड एक ही बार आता है जिसकी मीनिंग क्या होती है, अलग अलग होती है, मीनिंग अलग अलग होती है, दो मीनिंग होती है या दो से अधिक मीनिंग होती है। उत्प्रेक्षा क्या होता है, उत्प्रेक्षा में कुछ वर्ड आते हैं जैसे कि मनु, जनु, मनहु, जनहु, ठीक है, ऐसे वर्ड आते हैं, या मानो, जानो, यानी कि मां और ना या जा, देखो मन और जन, ये टर्म कहीं भी मिल गया तो वो क्या होगा, अतिशयोक्ति। मानवीकरण में क्या होता है, किसी को हम ह्यूमन बना देते हैं, इंसान, और अतिशयोक्ति में क्या होता है, कि हम जब बहुत ही ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर बात करते हैं, यानी कि फ्लेक्स करते हैं, यानी कि फेंकते हैं, एफ ई के टी ई, फेंकते हैं जब, ठीक है। तो अब यहां पर क्या हो रहा है सुनो, सबसे पहले इन चारों में से अगर तुम्हें ढूंढना है ना तो मैं तुम्हें एक ऑर्डर दे रहा हूं। सबसे पहले ऑर्डर मतलब कि आदेश नहीं, ऑर्डर मतलब कि सीक्वेंस। सबसे पहले देखना उत्प्रेक्षा है कि नहीं, फिर देखना मानवीकरण है कि नहीं अगर ह्यूमन जैसा ट्रीट करेंगे, और फिर देखना अतिशयोक्ति है कि नहीं। और अगर ये तीनों ही नहीं रहा तो फिर आखिर अपना बचता है श्लेष, ठीक है। क्या टेक्निक बताई, पहले हम देखेंगे उत्प्रेक्षा है कि नहीं, फिर देखेंगे मानवीकरण है कि नहीं, यू से उत्प्रेक्षा, एम से मानवीकरण, फिर देखेंगे ए से अतिशयोक्ति और फिर एस यानी कि उमस। इस, इस सीक्वेंस में हम बढ़ेंगे। तो पहले देखो उत्प्रेक्षा है कि नहीं। उस काल मारे क्रोध के तनु कांपने उसका लगा, मानो हवा के वेग से सोता हुआ सागर जगा। अब मैंने बोला था ना कि मन जन मानु जानू मानो जानो मनहु जनहु जहां भी आए वहां पे उत्प्रेक्षा अलंकार। यहां पर दिख गया मानो, ठीक है। कोई भी टर्म आ जाए, मानो जानो मनहु जनहु, तो वहां पे क्या होगा, उत्प्रेक्षा अलंकार। अब आ जाओ अगले क्वेश्चन पे, ये इसको मैं मार्क कर लेता हूं, इसको हम बाद में करेंगे। खा को नीचे वाले पे आ जाओ, गा पे, ठीक है। जिस सीक्वेंस में तुम्हें समझाना चाह रहा हूं प्लीज थोड़ा सा पेशेंस रख के उसको समझो। गा वाला पढ़ो, हसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाए ए सोए, ठीक है। अब यहां पर बताना है कि कौन सा है, और हमने क्या बताया था कैसे चेक करना है, यू एम ए एस, ठीक है। पहले एक बार पढ़ लो, हसमुख हरियाली हिम आतप, ठीक है, हसमुख हरियाली है, ठीक है, हसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाए से सोए। अब देखो यार सबको पता है कि इतनी हिंदी हमें आती नहीं है, लेकिन कुछ कुछ तो समझ में आ रहा होगा ना। हसमुख यानी कि स्माइल, फिर हरियाली, फिर सुख से अलसाए सोए, अलसाए ए सोए यानी कि सो रहे हैं आलस से, ठीक है। ये सब समझ में आ रही है ना। अब चेक करो उमस वाले सीक्वेंस में, यू यानी कि उत्प्रेक्षा, उत्प्रेक्षा में मनहु जनहु मानो जानो ऐसे शब्द होते हैं। क्या इस पूरे सेंटेंस में कहीं भी ऐसा कोई शब्द है? नहीं है, तो बस कट कर दो, उत्प्रेक्षा नहीं है। फिर क्या करना है, एम, मानवीकरण। अब मानवीकरण चेक करो, मानवीकरण में होता है जब भी हम किसी सेंटेंस में इंसान वाली फीलिंग दें कि जो काम इंसान करते हो या जो क्वालिटीज इंसान की हो, तो हसमुख यानी हंसना, फिर अलसाए से सोए, आलस के तर-, आलस आकर सोना, ये सब किसके काम है? हम इंसानों के ही तो काम है ना। तो यहां पर क्लियरली दिख रहा है हमें कि यहां पर मानवीकरण अलंकार है। और अगर तुम्हें मैं अर्थ बताऊं तो इस सेंटेंस का अर्थ होगा हसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाए से सोए। इसका मतलब है यार देखो, हिम और आतप, आतप का मतलब धूप, दोनों के दोनों अलसाए हुए हैं और सो रहे हैं। हिम यानी पहाड़ और धूप, दोनों अलसा गए हैं और सो रहे हैं, ठीक है। तो ये पहाड़ और धूप को दोनों को हमने इंसान की तरह कंपेयर कर दिया, क्योंकि इंसान ही अलसा कर सोते हैं, इसलिए यह थर्ड मानवीकरण अलंकार। नेक्स्ट नीचे आ जाओ अगले पे, घा पे। अब घा मैं तुम्हें थोड़ी देर बाद समझाता हूं, जिस सीक्वेंस में समझा रहा हूं प्लीज उसमें समझते आओ। आखिरी वाले पे आओ, ये फिफ्थ वाले पे, इसको पढ़ो। अचल हिमगिरी के हृदय में आज चाहे कंप होले, क्या लिखा है? अचल हिमगिरी के हृदय में आज चाहे कंप होले, या प्रलय के आंसुओं में मौन असलित व्योम रोले।
अब सेंटेंस और ये दोहा पढ़ते ही तुम्हें आ रहा होगा यार कि इतनी कठिन कठिन मीनिंग हम कहाँ से लाएं, लेकिन यहाँ पे कठिन मीनिंग छोड़ो, यहाँ पर थोड़ा बस ध्यान दो, एक आध वर्ड अगर समझ में आ रहा हो। अचल हिमगिरी के हृदय में आज चाहे कंप होले, ठीक है, या प्रलय के आंसुओं से मौन असलित व्योम रोले। क्या हो रहा है? हिमगिरी का मतलब तुम समझ रहे होगे ना कि पहाड़। तो यहां पर बात यह है कि हिमगिरी को दिखाया जा रहा है कि उसमें कंपन हो रही है, ठीक है। अचल हिमगिरी यानी कि पहाड़ के हृदय में आज कंपन हो रही है, यानी कि वो क्या हो रहा है, यानी कि वो घबरा रहा है, ठीक है, घबरा रहा है या फिर वो डर रहा है। किसको डराया जा रहा है, किसको घबराया जा रहा है? पहाड़ को। हिमगिरी का मतलब क्या है? पहाड़, ठीक है। और कभी भी पहाड़ को तुमने डरते हुए देखा है? तो ये क्या हो गया? अरे उसी सीक्वेंस में चलोगे ना यू एम ए एस में तो समझ जाओगे। देखो उत्प्रेक्षा यहाँ पे है नहीं क्योंकि मनहु जनहु है नहीं। फिर आ गया सेकंड अपना मानवीकरण, और क्लियरली यहाँ पे मानवीकरण अलंकार है क्योंकि यहाँ पर पहाड़ को कैसा दिखाया गया है कि उसके हृदय में आज कंपन है, यानी कि वो डर रहा है। और यहाँ पे आगे दिया गया है अलसित व्योम रोले, यानी कि रोने की भी बात की गई है। अब तुमने क्या क्या देखा अभी तक? अभी तक हमने देखा है सिर्फ और सिर्फ दो ही अलंकार, जो थे कौन से? उत्प्रेक्षा और मानवीकरण। अभी हमने ध्यान से समझना है अतिशयोक्ति और श्लेष अलंकार, ठीक है। आ जाओ नीचे, जहां पर हम और अलंकार देखेंगे और और अलंकार समझेंगे, अतिशयोक्ति भी और श्लेष अलंकार भी। चलो, हनुमान की क्या लिखा है? हनुमान की पूंछ में लगन ना पाई आग, सगरी लंका जरी गई, गए निशाचर भाग। क्या मतलब? ये तो हम सबको पता है ना, जिसने भी रामायण देखा या कार्टून में भी देखा है कि हनुमान जी तो थे ना, उनकी पूंछ में आग तक नहीं लग पाई थी और वो जाकर पूरे के पूरी लंका में तबाही मचाकर चले आए और सारे निशाचर यानी कि जो दानव हैं वो भाग गए, ठीक है। हनुमान की पूंछ में आग भी नहीं लग पाई और सारी लंका जल गई, ये इस सेंटेंस में कहा जा रहा है। लेकिन जिसने भी रामायण देखी है, थोड़ा बहुत भी मालूम है, तो यार बिना आग लगे कैसे तुम लंका जला दोगे? हनुमान जी की पूंछ में तो आग लगी थी ना, तभी उन्होंने लंका जलाई थी। तो यहां पर बहुत ज्यादा बात बढ़ा चढ़ाकर की जा रही है ना। अरे यार अगर कुछ ना समझ आया करे, इसी सीक्वेंस में आ जाया करो, उमस में, ठीक है, इसी सीक्वेंस चलना है। यू एम ए एस, तो क्या मनु जनु है कहीं पे? हनुमान की पूंछ में लगन ना पाई आग, सगरी लंका जरी गई, गए निशाचर भाग। यू है कहीं पे? उत्प्रेक्षा नहीं है। फिर एम, मानवीकरण। क्या यहाँ पे मानवीकरण अलंकार है? किसी को ह्यूमन जैसा दिखाया जा रहा है? पहली बात, अगर ह्यूमन जैसा दिखाना है तो किसको दिखाएंगे हम? प्लांट को दिखाएंगे ना, प्लांट को या फिर कोई नॉन लिविंग थिंग। यहाँ पे कोई नॉन लिविंग थिंग ही नहीं है, यहाँ पे हनुमान जी की बात की गई है, ठीक है। तो मानवीकरण भी कट गया। फिर बचता है ए, अतिशयोक्ति। अतिशयोक्ति का मतलब है बहुत बढ़ा चढ़ाकर बात करना। हनुमान की पूंछ में लगन ना पाई, आग लगी नहीं, फिर भी लंका जल गई, तो यही तो है बढ़ा चढ़ाकर बात करना, जिसको हम बोल रहे हैं अतिशयोक्ति अलंकार।
फिर एक बार ऊपर आओ और क्वेश्चन देखो, साथ में प्रैक्टिस करो। चलो, यह हरा ठिगना चना बांधे मुरेठा शीश पर छोटी गुलाबी फूल का सजकर खड़ा है। क्या मतलब? अरे यार थोड़ा सा एक बार पढ़ो और बस तीन चार चीजें ढूंढनी है तुम्हें। मैंने जो सीक्वेंस बताया, इस सीक्वेंस में जो जो चीजें उसको ढूंढो। यू में मैंने कहा है कि मनहु जनहु ढूंढो, मानवीकरण में मैंने कहा है कि ये ढूंढो क्या इंसान जैसा कुछ है, अतिशयोक्ति मैंने ये कहा है कि ये देखो क्या बढ़ा चढ़ाकर बात हुई है। फिर श्लेष को भी हम एंड में देखेंगे क्या होता है। तो देखो यहां पर पहले यू से देखो, उत्प्रेक्षा अलंकार में मनहु जनहु होता है वो यहां पर है। या हरा ठिगना चना बांधे मुरेठा शीश पर छोटे गुलाबी फूल का सजकर खड़ा है, नहीं मनहु जनहु कुछ नहीं है, तो उत्प्रेक्षा कट गया। फिर एम मानवीयकरण अलंकार, यहां पर देखो क्या इंसानों जैसा किसी को कंपेयर किया गया है। अब मैंने तुम्हें यही बताया था कि इंसानों जैसा कंपेयर किसको करते हैं, नॉन लिविंग थिंग को। किसको? नॉन लिविंग थिंग्स को। यहां पर देखो यह हरा ठिगना चना, चना की बात हो रही है जो नॉन लिविंग थिंग है, बांधे मुरेठा शीश पर, शीश यानी सर पे, छोटे गुलाबी फूल। अब फूल चना मैंने बताया था ना पेड़ पौधों की बात होगी, खाने पीने की बात, तो ये सब क्या है, नॉन लिविंग थिंग। फूल कर सजकर खड़ा है। अब सज कर कौन खड़े होते हैं, हम ह्यूमंस, ना कि पेड़ पौधे। तो इसको ह्यूमन से कंपैरिजन किया गया है, इसलिए यहां पर है मानवीकरण अलंकार। देन ऊपर आ जाओ, एक बार अच्छे से क्लियर कर लो हर एक अलंकार। बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डूबो रही, तारा घट उषा नागरी। ठीक है, ये जो गंदी सी राइमिंग है ना, इस पर ध्यान मत दो, हमें सिर्फ अपना जो मैंने बताया वो ढूंढना है। उमस, यू एम ए एस. सबसे पहले देखो क्या यू वाली चीज, यानी कि मनहु जनहु ऐसा कुछ है। बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डूबो रही, तारा घट उषा नागरी, कुछ भी नहीं है, उत्प्रेक्षा अलंकार नहीं होगा। फिर एम मानवीकरण, तो सबसे पहले हमें क्या ढूंढना होता है मानवीकरण में कि जो नॉन लिविंग थिंग होगी उसे ही तो ह्यूमन जैसा दिखाएंगे। तो बीती विभागरी विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डूबो रही, ठीक है, अंबर पनघट में डूबो रही। और इसके आगे लिखा है तारा घट उषा नागरी। तो सुनो, यहां पर उषा को नागरी होने पर और घट को अंबर पनघट में डुबोने की बात की गई है। ठीक है, क्या लिखा है, अंबर पनघट में डुबो रही। अंबर क्या है, आसमान, जिसको पनघट में डुबोने की बात की जा रही है। और ये क्या है, क्लियरली दिखा रहा है मानवीयकरण अलंकार, ऑप्शन थर्ड। अगर नहीं समझे मानवीकरण अलंकार तो एक बार मैं तुम्हें श्लेष समझाता हूं, उसके बाद क्लियर हो जाएगा बिल्कुल। ठीक है, ऊपर देखो एक बार क्या है, इसको पढ़ो। पानी गए ना उबरे मोती मानुस चून। अब सुनो, अब मैं आ जाता हूं, तीनों अलंकार हमने देख लिए।
श्लेष नहीं देखा था। तो श्लेष की ट्रिक क्या है कि कोई भी सेंटेंस होगा ना, उसमें तुम्हें यह देखना है कि कुछ कुछ वर्ड्स साथ में लिखे होंगे। जैसे कि दो तीन वर्ड्स की बात कर रहा हूं, दो तीन वर्ड्स क्या होंगे, बगल बगल लिखे होंगे, एडजेसेंट लिखे होंगे। क्या लिखे होंगे, एडजेसेंट, यानी साइड बाय साइड। जैसे देखो यहां पे पानी गए ना उबरे कॉमा मोती कॉमा मानुस कॉमा चून, तो मोती मानुस चून, ये तीन बगल बगल में लिखे हुए हैं ना। इसका अगर तुम्हें मैं मतलब समझाऊं तो यहां पर वही जो हमने क्या पढ़ा था कि श्लेष अलंकार होता है वो जहां पर एक ही वर्ड, एक वर्ड एक ही बार यूज होता है लेकिन मीनिंग उसकी अलग अलग होती है, अलग अलग वर्ड्स के लिए। अरे यार नहीं समझ में आ रहा तो देखो बस इतनी सी जानो कि एक वर्ड होता है जिसकी मीनिंग अलग अलग वर्ड के लिए अलग अलग होती है। अब वही जो अलग अलग वर्ड है ना, वही दो तीन वर्ड क्या होते हैं, साइड बाय साइड लिखे होते हैं। जैसे यहां पे है मोती मानुस चून और पानी गए ना उबरे। ये पानी ऐसा वर्ड है जिसका अलग अलग मीनिंग है, मोती के लिए भी, मानुस के लिए भी और चून के लिए भी। मोती के लिए पानी का मतलब है चमक, मनुष्य के लिए पानी का मतलब है प्रतिष्ठा, सम्मान, और चून यानी चूने के लिए पानी का मतलब है जल, ठीक है, नॉर्मल पानी। तो तुम्हें अगर श्लेष अलंकार पहचानना है तो क्लियर टेक्निक है, दो तीन वर्ड ऐसे बगल बगल में लिखे होंगे। तो यहां पे क्या है, श्लेष अलंकार, ठीक है। एक बार उसके ऊपर जो है ये भी पढ़ लो। कहती हुई, क्या लिख रखा है, कहती हुई यों उत्तरा के नेत्र जल से भर गए, हिम के करणों से पूरा मानो हो गए पंकज ने। अब देखो सिर्फ पढ़ते ही मुझे मालूम पड़ गया कि कौन सा अलंकार है, क्योंकि मुझे एक टर्म मिल गया ना, इसीलिए मैंने तुमसे बोला उमस में चेक करो, U M A S, U क्या उत्प्रेक्षा, और यहाँ पे क्या दिख गया मानो, तो मानो जानो मनहु जनहु, माँ और ना, माँ और ना, ये टर्म के कोई भी वर्ड यूज होंगे, मनहु जनहु मानो जानो मनु जनु, वहां पे क्या होगा उत्प्रेक्षा, ठीक है। चलो अब हमने जो एक और प्रैक्टिस की थी ये, इसमें मैंने दो चीज छुड़वाई थी ना, खा और गा वाला। तो खा वाला एक बार आप पढ़ो, बलिहारी नृपकूप की गुण बिन बूंद न देह, ठीक है, बलिहारी नृपकूप की गुण बिन बूंद न देई, ये है खा। और घा क्या है, चरण धरत चिंता करत चितवत चारी हूं और, सुबरन को ढूंढत फिरत कवि व्यभिचारी चोर, ठीक है। मैंने बोला उमस में चेक करने को U M A S, U के लिए मनहु जनहु चाहिए, क्या यहां पे मनहु जनहु है, नहीं है। फिर एम मानवीकरण, क्या यहाँ पे मानवीकरण की बात हो रही है, ठीक है, मानवीकरण यानी कि इंसान जैसा किसी को दिखाया जा रहा है, बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है, एक बार रीड करोगे समझ में आ जाएगा। फिर ए अतिशयोक्ति यानी बढ़ा चढ़ाकर बात करना, तो चरण धरत चिंताकरण चितवत चारी ऊर सुबरन को ढूंढत फिरत कवि व्यभिचारी चोर, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन ये तीनों चीज देखने से पहले ही हमें एक चीज मिल गई जो मैंने श्लेष का बताया था कि साइड बाय साइड दो तीन वर्ड यूज होंगे, और यहां पे मिल गया कवि व्यभिचारी चोर, ठीक है, मिल गया। तो ये क्या है, क्लियरली श्लेष अलंकार।
अब एक आध एक्सेप्शन ऐसा आएगा जहां पे दो वर्ड यूज होंगे और तुम्हें उसे पहचानना होगा। जैसे यहां देखो, बलिहारी नृप कूप की गुण बिन बूंद न देई। बलिहारी नृपकूप, नृपकूप ये बिल्कुल अलग अलग मीनिंग के वर्ड है। नृप कूप, नृप क्या है राजा और कूप क्या है कुआं, ठीक है। तो दो अलग अलग मीनिंग के वर्ड जिनका कोई मतलब ही ना हो आपस में, वो यूज हो रहे हैं। जैसे यहां पर भी देख लो, यहां पर क्या है, कवि, व्यभिचारी, चोर, इन तीनों का आपस में कोई रिलेशन है या कोई एडजेक्टिव है किसी भी चीज का? नहीं। और यहां पर भी नृप कूप, नृप मतलब राजा, कूप मतलब कुआं, तो यहां पर क्लियरली क्या है, श्लेष अलंकार। इस तरह से भी मार्क कर सकते हो। अगर लेकिन तुम चेक करोगे कि उत्प्रेक्षा है, मानवीकरण है, अतिशयोक्ति है, तो ये तीनों नहीं निकलेगा और आखिरी में जो बचेगा वही मार्क करना होगा, जो है श्लेष अलंकार। तो हमने चारों श्लेष, उत्प्रेक्षा, मानवीकरण और अतिशयोक्ति चारों को समझ लिया है। चारों की ट्रिक मैंने बता दी है। सबसे पहले याद करा दूं, श्लेष की ट्रिक यह है कि साइड बाय साइड दो तीन वर्ड होंगे यूज, ठीक है, साइड बाय साइड दो तीन वर्ड यूज किए जाएंगे। जैसे यहां पर देखो, मोती, मानुष, चून। मोती का मतलब मोती, मानुष का मतलब मनुष्य और चून का मतलब चूना। कोई रिलेशन नहीं आपस में, लेकिन बगल बगल यूज हुए हैं। फिर वहीं अगर हम बात करते हैं श्लेष के बाद कौन सा अलंकार, अरे उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा में क्या होता है, मनहु जनहु, मानवीकरण में मानव जैसा दिखाते हैं, नॉन लिविंग को मानव जैसा दिखाते हैं, ठीक है। और वहीं अतिशयोक्ति में बढ़ा चढ़ाकर बात करते हैं, जैसे ये हनुमान की पूंछ वाला एग्जाम्पल कि पूंछ में आग लगी नहीं और फिर भी लंका जल गई। तो ये सारे वो थे जो इस साल आने वाले हैं। और हाँ, क्या लग रहा है, दुखी हो गए कि नहीं यार बस इतनी प्रैक्टिस करवाई? नहीं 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 नहीं, अरे यार खुश हो जाओ, सिर्फ इतनी ही नहीं, इसकी सारी यानी कि चारों जो GRAMMAR में आ रहे हैं ना, चारों चैप्टर, वाक्य, वाच्य, अलंकार और अपना तुम्हारा पद परिचय, चारों की मैं शीट्स, प्रैक्टिस शीट्स तुम्हें दे दूंगा जिससे प्रैक्टिस कर सको टेलीग्राम चैनल पर, जिसका नाम क्या है, नो बकवास, ठीक है, नो बकवास, जहां पे हम कोई बकवास नहीं करते हैं। मैं तुम्हें रेगुलरली शीट्स देता हूं प्रैक्टिस के लिए पीडीएफ फॉर्म में। तो जाना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, और सारे के सारे राइटिंग सेक्शन की भी वीडियो कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर जल्दी से चेक करो अगर फुल मार्क्स चाहिए हिंदी में। और फिर क्या, मैं नोटिफिकेशन छेड़ लो, अगली वीडियो मिस ना हो, एंड then जाना जा पढ़ ले।